नमस्कार दोस्तु आज सनिवार और आज मैं घर करी हूँ तो आज अपनी दोस्तों से ब्लोग के जर्जे चर्शा करना चाहरा हूँ छोटा सा ब्लोग बनांगा जाड़ा बड़ा नहीं आपको बूर भी नहीं मिले दूंगा तो आज मेरा भड़ा खाल गुल इस्ता की मंदिर मजानी का विचार था गया में परन्तो यसे ही गया मैंने वीडियो बनाई सिता दी माता की बनाई और गुल जुकी मंदिर की बनाई क्योंकि आपरा दुगदा भी सिक्ता परन्तो वीडियो बहुत अच्छी आप देहने के लिए मिलती नेक्स्ट टाइम में मैं जरू फिर से बनाऊंगा उसको और आपको दिखांगा तो आज मैं अपने दोस्तों से यही कहना चाहता हूं कि यूट्यूब पर वीडियो जो है हम अपलोड तो करते हैं और हम अपलोड करते समय बहुत अच्छा लगता है अपनी दर्शकों से अपनी बातें सेयर करने में अपनी जो पहाड के द्रक्षे उनको दर्शाने में द दिखाने में बड़ा अच्छा लगता है अब यूए पहाड के द्रक्षे आपको दिखाता हूं यह देख रहे हैं आप पर सामने बेखिए तो दोस्तों आज का मनौक मैं ज्यादा लंबा नहीं बनाऊंगा इंपर इंड़ कर रहा हूं कट को नेक्स्ट वीडियो बड़ी दॉस्तों पहाड पर ज्यो है अभी स्वाण माहा चलावा हए हरयाली ऐ देख रहे हैं हर्याली है और मक्का होनी वाली है तो ठीक पेसे आप देख रहे हैं मक्का मेरी है, तो अन दिनों मक्का छोटी थी, तो अब बड़ी हो चुकी है, कुछ समय के बाद इसमें मक्का के वहाएंगे, बड़े होंगे, तो अभी पहाड़ों बड़ा अच्छा लग रहा है, क्योंगी चारुतरब हर्याली है, मक्का ह पूरी है, और लोकी होने वाली है, तूरिया होने वाली है, एक आद महने में तैयार हो जाएंगे, तो अभी पहाड़ों पर जो है, सावन का महना है, और बहुत अच्छा लग रहा है, हर्याली है, चारुतरब, खेतुम हर्याली है, घास है, तो दोस्तों आद ब्लॉग के जर्यारी मैंने सोचा कि आपको पहाड का जरक्ष दिखाया जाए, कि पहाड़ों अभी क्या हो रहा है, कैसी हर्याली है, तो दोस्तों आप देख रहे हैं, ये अपका चारुतरब हो रही है, तो अपने दोस्तों को वह दिखाने के लिए आज मैंने व्लोग बनाया है, और दोस्तों मा दुसरा देना चारा था गुड़काल गोजी के मंदिर का आज अंदा रहा था दिखदा विसीद खासान वहने की वज़ा से, तो मैंने बनायाता था कुछ कारण बस सो डिलीट होगी ये वीडियो, तो फिर मैंने जल्दवाजी में ये वीडियो बनाई, तो ने मेरे चैनल को सस्क्राइब करें, धन्यवाद